बिसमिल्लाइरोक्मानिरोहीम, अस्सलाम अलेकूम, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, आज हम बना रहे हैं चॉकलेट कपकेक्स, जिसके लिए हमने चार अदद अंडे ले लिये हैं, टू थर्ड कप इसी हुई जीनी ली है, वन थर्ड कप कोको पाउडर लिया है, मैदा में लिया है आदा कप दूथ, अब सबसे पहले ड्राइएंग्रेजिएंट्स को चांद कर लेंगे, मैदा डालेंगे, कोको पाउडर डालेंगे, और अब डालेंगे बेकिंग पाउडर, इन सब चीजों को चांद लेंगे, मिक्स करेंगे और इसको साइड पकट देंगे, अब यह मिक्सिंग बाउल लेंगे, उसके इनर चीनी डालेंगे, चार दद अंडे डालेंगे, अंडे रूम टिंपरेचर पड़ होने चाहिए, चीनी के मुकमल तोर पर हाल हो जाने तक इसको मिक्स करेंगे, मिल्क अड़ करेंगे, आप इसके जगार पर बटर भी यूज़ कर सकते हैं, मिक्स करेंगे, अब ड्रय इंग्रीडिंट्स इसके इंदर डालेंगे, और इसको एक ही साइड पर मिक्स करेंगे, करेंगे, मिक्स करेंगे, बड़ करेंगे, इसके झाले तक पर बटर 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 भी यूज़ पर बटर, कर दो कर दो कर दो यह द counterparts बहुत अची तरह से मिक्स हो चुका है और कोई लंप्स भी नहीं है इसमें कपकेक मॉल्ड लेंगे अब इसमें लाइनर रखेंगे अगर आप चाहें तो रख लें वरना इसमें डारेक्ट भी डाल सकते हैं कोई मसला नहीं होगा बैटर की मैयर्मेंट के लिए हमने वन फॉर्थ कप लिया है इसे हम बाद सानी बैटर इसमें डाल सकते हैं हमने मॉल्ड को उपर तक पुड़ा फिल नहीं कर देना बलकि एक हिसा खाली रखना है अब इसी तना बाकी सब भी फिल कर लेंगे एक दौदर फ़र टैप करेंगे ताकि एयर बॉबल्स खतम हो जाएं ओवन को हमने प्रेहिट कर लिया था अब हम इन कपकेक्स को तू हंड़ डिग्री संटी ग्रेट पर तक रीबन बीस से पच्छिस मिनुट तक बेक करेंगे पच्छिस मिनुट हो चुके हैं कपकेक्स तयार हैं इनको निकाल लेंगे डबल बॉइलर पे हमने चौकलेट को मिल्ट कर लिया है अब इनको कपकेक्स के उपर लगाएंगे आप चाहें तो चौकलेट गिनाश भी इस्तमाल कर सकते हैं या कोई सी भी टॉपिंग्स जो यह देखें सारे कपकेक्स पे हमने चौकलेट लगा दी है अब इसके ओपर हम क्रश किया हूँ आप इस्ता लगाएंगे आप कोई सी भी स्प्रिंग्स यूज़ कर सकते हैं यह कुछ भी आप इसके ओपर डालना चाहें तो डाल सकते हैं अगर आप कोई रेस्पी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना और दोस्तक साथ शेयर करना बिलकुल ना भूलिएगा अगर आपने अब तक मेरे यूट्यूब चैनल अराई फूट प्लेस को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाएं और सब्सक्राइब करें साथ मेरे देएवे बेल आइकन के बटन को प्रेस करने ताकि मेरी नहीं आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचें आला ताला हम सबको अपने हिफ्ज वामान में रखें इसी दुआ के साथ अला हाफिज